हे दोस्तों, welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है 8 दिसंबर और रिलायंस इंडस्ट्री की तरफ से एक बहुत बड़ा विस्फोटक न्यूज़ सामने निकल के आ रहा है। रिलायंस इंडस्ट्री का एक सब्सिडरी कंपनी रिलायंस डिजिटल, आपको पता होगा रिलायंस जियो जिसके अंदर आता है, रिलायंस जियो ने बहुत ही जल्दी 5G नेटवर्क लॉन्च करने वाला है। और कल यानी सेवेंथ दिसंबर भी एक बम विस्फोट किया था जब ये न्यूज़ में आया था कि रिलायंस रिटेल में अभी ग्रॉसरी भी मिलने वाला है। तो दोस्तों ये सब न्यूज़ के चलते हैं रिलायंस का आज की डेट में जो शेयर का, जो शेयर प्राइस का जो पोजीशन है वहाँ पे मुझे फ्रेश पोजीशन बनाने का एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी मुझे दिख रहा है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम ये पूरा का पूरा न्यूज़ बारीकी से चर्चा करेंगे और रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर में आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT OPEN कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ बिजनेस स्टैंडर्ड की वेबसाइट पे। ये न्यूज़ है 8 दिसंबर 2020 बारह बज के एक मिनट का ये लेटेस्ट न्यूज़ है। न्यूज़ का हेडलाइन देखिए दोस्तों, एकदम विस्फोटक news. Reliance Jio to launch 5G network in second half of 2021। ऐसा कौन बोला? और कोई नहीं दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्री का जो चेयरमैन एंड एमडी है मुकेश अंबानी जी खुद बोला है। तो दोस्तों ये तो हेडलाइन तो देख लिया हमने कि, अ, 2021 की सेकेंड हाफ में 5G नेटवर्क लॉन्च करने वाला है जियो की तरफ से। तो दोस्तों अभी नीचे चल के और भी जानकारी हासिल करते हैं। यहाँ पे आप देखिए नीचे हम न्यूज़ पे आ गया, Reliance Jio will pioneer the 5G revolution in India in the second half of 2021, said Mukesh Ambani on Tuesday in the, uh, inaugural speech at the India Mobile Congress 2020. यहाँ पे जब ये मतलब यहाँ पे मीटिंग चल रहा था इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 में, एंड मुकेश अंबानी ने खुद जो रिलायंस इंडस्ट्री का एमडी एंड चेयरमैन है उन्होंने खुद ये अनाउंस किया कि रिलायंस Jio 5G नेटवर्क लॉन्च करने वाला है 2021 की सेकेंड हाफ। सेकेंड हाफ मतलब एक साल का चार हाफ होता है, यानी चार क्वार्टर होता है, ठीक है। सेकेंड क्वार्टर यानी अप्रैल मई जून, आप मान के चल सकते हैं कि नेक्स्ट ईयर आपको वही अप्रैल मई जून के महीने पे आपको रिलायंस मतलब Jio 5G नेटवर्क लॉन्च कर देगा। और आज की डेट में रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर प्राइस में इसका इफेक्ट भी साफ-साफ दिख गया दोस्तों। और कल, कल तो आपको पता होगा, कल भी मैं एक वीडियो बनाया था कि रिलायंस रिटेल अभी ग्रॉसर भी वहाँ पे आपको अवेलेबल मिल जाएगा। रिलायंस रिटेल की जो वेबसाइट है जो ऐप है वहाँ पे। तो दोस्तों ये बहुत बड़े बड़े न्यूज़ है और रिलायंस इंडस्ट्री का जो शेयर प्राइस है वो आज भी उसका बेस्ट बाइंग लेवल पे चल रहा है। और दोस्तों आपको एक बात और आपको बोल के रखता हूँ, ये तो देखिए 5G नेटवर्क लॉन्च करेगा, बहुत ध्यान से सुना दोस्तों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, ठीक है। 5G नेटवर्क ये तो लॉन्च करेगा नेक्स्ट ईयर सेकेंड हाफ पे, ठीक है, ये तो डिक्लेयर कर दिया। बट ये एक चीज़ ध्यान देना दोस्तों, 5G नेटवर्क यूज़ करने के लिए आपको 5G फ़ोन भी चाहिए, ठीक है। जैसे कि 4G नेटवर्क का सिम आप 4G फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं, आप 3G फ़ोन में यूज़ नहीं कर सकते, ठीक। ठीक वैसे ही 5G नेटवर्क का फ़ोन अगर आपको यूज़ करना है 5G नेटवर्क, तो आपको 5G फ़ोन खरीदना है जो आज तक अभी तक मार्केट में उतना अवेलेबल नहीं है, तो उसके लिए 5G फ़ोन भी चाहिए। और कुछ दिन पहले आपको याद होगा माइक्रोसॉफ्ट एंड जियो ये दोनों मिलके 5G फ़ोन यहाँ पे लॉन्च भी करने वाला है बहुत जल्दी, तो यानी यहाँ पे एक साथ डबल धमाका होगा। तो ये बहुत बड़ा न्यूज़ है दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री के लिए भी एंड रिलायंस इंडस्ट्री की जो शेयर होल्डर है उनके लिए भी। यहाँ पे आप देख सकते हो और भी कुछ लिखा हुआ है कि ये आत्म इंडिया जो आत्मनिर्भर भारत का जो प्रोजेक्ट मिशन चल रहा था, इसका एक स्टेप और आगे ले जाने का कोशिश कर रहे हैं Reliance Jio 5G नेटवर्क। दोस्तों ये तो बहुत बड़ा न्यूज़ था। अब देख लेते कि आज का चार्ट पैटर्न देख लेंगे। ये रिलायंस इंडस्ट्री का तीन महीने का कैंडल स्टिक चार्ट है। सबसे पहले इसका आरएसआई लेवल देखिए 50.36, यानी कल 50 के अंडर था, नीचे था, और आज 50 के ऊपर आ चुका है आरएसआई इंडेक्स, यानी आज थोड़ा स्ट्रांग हो गया है। जैसे कि कल भी मैं आपको बताया था कि रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर में दोस्तों आज भी आप देख सकते हैं कि 2000 के नीचे क्लोजिंग दिया, यानी 2000 का ये लेवल थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, बट नीचे की तरफ इसका रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर डाउन साइड लिमिटेड है दोस्तों, डाउन साइड लिमिटेड, बार बार मैं बोल रहा हूँ। इसके पहले जब सपोर्ट लिया था 1850 पे, उसके बाद वो सपोर्ट ऊपर आ गया 1900 पे आ गया, और इस बार जो सपोर्ट मिल रहा है वो है 1950 पे। इसलिए जैसे जैसे रिलायंस का शेयर ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है, नीचे की तरफ बेस पक्का कर रहा है, बेसमेंट जो बोलते हैं ना बेसमेंट, वो सपोर्ट पक्का कर रहा है और सपोर्ट भी धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। और 2000 के नीचे दोस्तों कोई भी प्राइस में आपको रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर मिले 1950, 1960, 1940 या 1910, आप थोड़ा थोड़ा करके बाई ऑन डीप स्ट्रेटेजी से इसमें निवेश कर लेना दोस्तों। ये रिलायंस इंडस्ट्री का एक महीने का चार्ट पैटर्न है, यहाँ पे देखिए आप बहुत ध्यान से समझ पाओगे। ऊपर की तरफ यहाँ पे 2100 का लेवल यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, और यहाँ पे अभी 2000 का लेवल, जहाँ पे एक दो बार यहाँ पे देखिए, एक दो बार पहले भी एक, एक बार दो बार यहाँ पे जाके रिजेक्ट हुआ है और वहाँ पे सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। आज भी काफ़ी टाइम एक बीच में दो ढाई घंटा 2000 के ऊपर ट्रेड कर रहा था रिलायंस का शेयर, उसके बाद नीचे की तरफ आके उन्नीस सौ बिरानबे पे यहाँ पे क्लोजिंग दिया। और डाउन साइड पे आप देखिए 1950 के नीचे जा ही नहीं रहा, यानी यहाँ पे ज़बरदस्त सपोर्ट मिल रहा है। तो दोस्तों अभी इसका बुलिंजर बैंड देख लेते हैं क्या बोलता है।
देखिए लास्ट कुछ दिनों से रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर बुलिंजर बैंड का जो मिड बैंड है, यहाँ पे देखिए जो मिडिल बैंड है जो उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी वन, उन्नीस सौ इकहत्तर कैलकुलेशन होके आ रहा है, उसके नीचे ट्रेड हो रहा था। बहुत ध्यान से देखना दोस्तों, उसके निचले हब पे ट्रेड हो रहा था। बट आज, आज फाइनली बुलिंजर बैंड का जो अपर बैंड है, यानी अपर साइड का ये जोन, ठीक है, ये जोन के अंदर क्लोज दिया है, यानी ये बहुत ही पॉजिटिव संकेत है। और साथ में तो इतना धमाका धमाका न्यूज़ भी उसके साथ ऐड हो रहा है। तो दोस्तों सब मिलके लॉन्ग टर्म के लिए ज़बरदस्त स्टॉक है। आप अगर ध्यान से सुनना दोस्तों, आप अगर हायर लेवल पे इसमें रिलायंस इंडस्ट्री के निवेश किया, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्री यहाँ पे आप देख सकते हैं चौबीस सौ तेईस सौ लेवल पे था एक टाइम पे, ठीक है, एक दो महीने पहले। उस टाइम पे अगर आप निवेश किया तेईस सौ बाईस सौ पचास, बहुत लोग मुझे कमेंट करते हैं सर क्या करूं। दोस्तों कुछ नहीं करना, आप चाहे तो होल्ड कीजिए, अदरवाइज आप थोड़ा थोड़ा करके और शेयर ऐड कर लीजिए आपके पोर्टफोलियो में, एंड रिलायंस का जो शेयर उसको एवरेज कर लीजिए, ठीक है, ये आपके लिए सही रणनीति हो सकता है। तो दोस्तों आज की डेट में रिलायंस इंडस्ट्री का आ, कैसा कारोबार हुआ वो भी हम देख लेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे एनएससी के ऊपर आ चुका हूँ, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। आज जो शेयर प्राइस ओपन हुआ था उन्नीस सौ इकसठ रुपये पे, जो प्रीवियस डे क्लोजिंग था आप देख सकते हैं 1958, उसके ऊपर आज ओपन हुआ। बट लो देखिए दोस्तों, मैं जिस बात आपको बोल रहा था कि 1950 पे अभी इसको ज़बरदस्त सपोर्ट मिला है, लो भी आज वहीं पे ही लगाया 1950 पे। हाई टच किया देख सकते हैं 2000 के ऊपर जाके, एंड काफ़ी टाइम पे 2000 के ऊपर सस्टेन भी किया था डेढ़ दो घंटा, बट एट द एंड नीचे आके क्लोजिंग दिया 2000 के नीचे। यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग लगभग 1.75% की आज जंप दिखाई दिया, लगभग पॉइंट के हिसाब से 34 पॉइंट की जंप था। मार्केट बंद हो गया, बट रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर प्राइस में 1300 क्वांटिटी का एएमओ ऑर्डर यानी आफ्टर मार्केट ऑर्डर लग चुका है। उसके बाद आज का कारोबार टोटल जो नंबर ऑफ यहाँ पे ये तीन बजे का अपडेट है, और जो टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे वॉल्यूम ट्रेड हुआ है एक करोड़ अस्सी लाख पचास हज़ार शेयर का total number of quantity trade हुआ है। उनमें जो डिलीवरी उठाए गए दोस्तों ज़बरदस्त नंबर है, पचपन लाख बावन हज़ार शेयर का यहाँ पे टोटल डिलीवरी उठाया जा चुका है। डिलीवरेबल परसेंटेज 30.76% यानी ज़बरदस्त लोग यहाँ पे डिलीवरी ले रहा है। तो रिलायंस इंडस्ट्री जैसे शेयर 2000 के नीचे मिल रहा है तो डिलीवरी तो करेगा ही दोस्तों, ये तो कॉमन चीज़ है। तो दोस्तों एट द एंड यही बोलना चाहूँगा, रिलायंस इंडस्ट्री जैसे कंपनी जो इंडिया का एंड एशिया का best one of the largest company है, ये कंपनी का शेयर आपको इतना मतलब कम कम वैल्यूएशन में मिल रहा है। इसका जो ऑल टाइम हाई है 2400 का लेवल, उससे काफ़ी ज़्यादा नीचे मिल रहा है। और आगे तो इसमें बहुत सारा विस्फोटक चीज़ होने वाला है, जैसे जैसे कि Reliance 5G, Reliance 5G का फ़ोन भी लॉन्च होने वाला है। उसके साथ साथ रिलायंस रिटेल में भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है। तो इसके चलते आप मान के चल सकते हैं कि मतलब इन फ्यूचर के लिए ये स्टॉक दोस्तों आपको मल्टी बैगर रिटर्न देगा। आप यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके पिक करना स्टार्ट स्टार्ट कर दीजिए, थोड़ा थोड़ा करके आपको पोर्टफोलियो में रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर बाई करना स्टार्ट कर दीजिए। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।